ओम शांति, आप सबको स्वागत है आपके ही यूट्यूब चैनल पर। और आज हम परमपिता परमात्मा का तीन सौ उनचासवें दिन का ईश्वरीय वरदान इसकी वर्णन करेंगे, इसके बारे में बात करेंगे और समझेंगे कि परमात्मा आज हमें गुणों के बारे में और शक्ति के बारे में क्या सिखाते हैं और इनको हम कैसे औरों के साथ में बांटें। तो परमात्मा कहते हैं, दिव्य गुणों रूपी प्रभु प्रसाद खाने और खिलाने वाले संगम युगी फरिश्ता सो देवता भव। फरिश्ता खुद भी हल्का होता है और औरों को भी हल्का करता है। तो परमात्मा कहते हैं कि आप प्रभु प्रसाद खिलाएँ, कौन सा वाला? दिव्य गुणों का। तो दिव्य गुणों का प्रसाद तो कभी किसी ने सुना नहीं है, लेकिन मंदिरों में, मस्जिदों में या जहाँ भी आप जाते हैं गिरजाघरों में, वहाँ पे किसी प्रकार का प्रसाद या उसको कहें टोली कहें, वो तो आपको दी जाती है। लेकिन सच्चा सच्चा प्रसाद कौन सा है? तो परमात्मा कहते हैं वो है गुणों का प्रसाद। देखें इसको विस्तार में बाबा कहते क्या हैं। दिव्य गुण सबसे श्रेष्ठ प्रभु प्रसाद है, डिवाइन क्वालिटीज कहें जिनको। इस प्रसाद की, इस प्रसाद को खूब बांटो। जैसे वो प्रसाद बांटा जाता है, खिलाया जाता है, तो परमात्मा कहते हैं इस प्रसाद को खूब बांटो। जैसे एक दो में स्नेह की निशानी स्थूल टोली खिलाते हो। आप माउंट आबू जाएँगे या ब्रह्मा कुमारी सेंटर जाएँगे कभी, तो वहाँ पे प्रसाद कहें या टोली कहें, सिंधी में टोली कहा जाता है, तो टोली खिलाई जाती है वहाँ पर। ऐसे ये गुणों की टोली खिलाओ। अब गुण कौन से हैं? हैं तो टोटल छत्तीस गुण हैं। छत्तीस गुणों में धैर्यता आ गई, पवित्रता आ गई, सादगी आ गई, सहनशीलता आ गई आपके अंदर, उसके साथ में आत्मनिर्भरता आ गई और साथ ही साथ अंतर्मुक्ता आ गई। तो बहुत सारे ऐसे गुण हैं, दिव्य गुण हैं, जो कि अगर हमारे अंदर हों तो परमात्मा कहते हैं उनको अगर आप यूज करते हो तो औरों को भी वो दिखते हैं। जिस आत्मा को जिस शक्ति की आवश्यकता है उसे अपनी मनसा अर्थात शुद्ध वृत्ति, राइट एटीट्यूड, हमारी अगर वृत्ति अच्छी हो और हमारी वाइब्रेशंस उस तक पहुंचे तो वाइब्रेशन द्वारा शक्तियों का दान दो। जैसे कि कोई व्यक्ति अगर किसी सिचुएशन में फंस जाता है तो उसके अंदर सहन करने की शक्ति आए, उस सिचुएशन को सामना करने की शक्ति आए। ये सोचना भी एक प्रकार की प्रेयर है कि दुआ करना। तो गुणों का दान करना ही दुआ करना है और शक्तियों का दान करना ही दुआ करना जैसे है।
तो कोई सिचुएशन आई है, उसमें कोई व्यक्ति अगर हताश हो रहा है, निराश हो रहा है, लेकिन अगर आप सहमे हुए नहीं हैं, लेकिन आप बिल्कुल अपने कंट्रोल में हैं, अगर आप पेशेंस से हर काम कर रहे हैं, आप बहुत ही हबड़ तबड़ में नहीं आ रहे हैं, अगर आपको गुस्सा नहीं आ रहा है उस समय, आप इरिटेशन में नहीं हैं, तो वो गुण और देख करके या तो क्वेश्चन करेंगे कि आप इतने कैसे आराम से बिल्कुल शांति से बैठे हुए हो, तो उस समय गुण देने का, ज्ञान देने का मौका मिलता है। और अगर वो ना भी पूछें लेकिन ऑब्जर्व करते हैं तो भी आपसे सीखते हैं कि इस तरीके से भी इस सिचुएशन को फेस किया जा सकता है, इसका सामना किया जा सकता है। तो परमात्मा कहते हैं अपनी मनसा अर्थात शुद्ध वृत्ति वाइब्रेशन द्वारा शक्तियों का दान दो और कर्म द्वारा गुण मूर्त बन गुण धारण करने में सहयोग दो। तो घर में भी अपने दफ्तर में भी अपने बिजनेस में भी हम अपने सिचुएशंस तो हर दिन आती हैं हर एक के सामने, लेकिन उस सिचुएशन में अगर हम सही गुण का इस्तेमाल करें, जहाँ हमें धैर्यता चाहिए वहाँ पे हम धीरज धरें, जबकि और कोई हो उस सिचुएशन में तो बिल्कुल हताश हो जाए, बिल्कुल इधर उधर भागना शुरू करे, लेकिन धीरज धरें तो आपने धीरज का गुण दान किया। अगर आपने आत्मनिर्भरता का गुण दान किया तो और आत्माएँ भी आत्मनिर्भर हो जाएंगी। अगर आपने औरों को दिखाया कि सहनशील कैसे होना है, पवित्र सोच कैसे रखनी है, इधर उधर की बातें ना सुन करके अपने ऑफिस में गॉसिप्स होती हैं जो कानाफूसी कहते हैं, वो बंद करवा दिया आपने। अगर आप बॉस बॉस हो करके अगर आप किसी से ये ना पूछना चाहें कि वो मेरे बारे में क्या सोचता है, वो मेरे बारे में क्या सोचता है, वो व्यक्ति मेरे बारे में क्या सोचता है, जो मेरे अंडर काम कर रहे हैं वो मेरे बारे में क्या सोचते हैं, अगर वहाँ पे पॉलिटिक्स ना खेली जाए तो ऑटोमेटिकली वहाँ का माहौल, वहाँ की जो वाइब्रेशंस हैं वो पवित्र हो जाएंगी। तो आपने प्योरिटी को आपने फैला दिया, तो जहाँ पवित्रता है वहाँ भगवान है। तो परमात्मा कहते हैं इसी प्रकार का प्रसाद आप सब में बांटें। तो सिर्फ वो खाने पीने वाला प्रसाद नहीं, ये वाला प्रसाद बांटने की जरूरत है। फिर परमात्मा कहते हैं तो इसी विधि से संगम युग का जो लक्ष्य है, ये जो संगम युग चल रहा है जो कि कलयुग के अंत और सतयुग नई दुनिया के बीच का समय होता है, बहुत ही महत्वपूर्ण समय, बहुत ही कम टाइम का होता है। फरिश्ता सो देवता, तो फरिश्ते क्या करते हैं, हर किसी की मुसीबत को हटाते हैं, हर किसी को सही रास्ता दिखाते हैं, क्योंकि वो खुद ही हल्के रहते हैं, उनको किसी से कुछ लेन देन नहीं होती है, वो मतलब से कुछ नहीं करते हैं। तो फरिश्ते वो हो गए। यह सहज सर्व में प्रत्यक्ष दिखाई देगा। तो इसी विधि से संगम युग का जो लक्ष्य है फरिश्ता सो देवता, यह सहज सर्व में प्रत्यक्ष दिखाई देगा कि लोग आपको फरिश्ते जैसा समझेंगे। आपके अंदर वो हर सॉल्यूशन, हर प्रॉब्लम में किस तरीके से कौन से गुण, कौन सी शक्ति का प्रसाद को इस्तेमाल करना है, वो समझ जाएँगे। तो परमात्मा चाहते हैं कि हम इस प्रभु प्रसाद को हम स्वीकार करें, लेकिन इसको स्वीकार कैसे करना है, ये शक्तियाँ कौन सी हैं, ये गुण कौन से हैं, इसके लिए आपको ईश्वरीय विश्वविद्यालय में ब्रह्मा कुमारी इसके जाकर के सीखना पड़ेगा, विद्या लेनी पड़ेगी और MEDITATION सीखनी पड़ेगी। आप ज़रूर जाएँ वहाँ पर और इसके साथ में ओम शांति।